Hey friends, welcome back to my channel make career today. दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया सी वैकेंसीज लेकर आई हूँ जो कि Indigo एयरलाइंस से है। जी हाँ, Indigo एयरलाइंस में निकल कर आई है काफ़ी सारी वैकेंसीज ऑपरेशंस में, लीड कैबिनेट में, कैबिन क्रू में, ground staff, officer executive, customer service, ramp security, काफ़ी सारी वैकेंसीज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ आज। जी हाँ दोस्तों, सो इंडिगो एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसीज निकलती रहती है, लेकिन आज मैं आप लोगों के लिए कुछ खास वैकेंसी लेकर आई हूँ जिसमें आपको क्या काम करना पड़ेगा, आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी, सैलरी पैकेज आपको कितना मिलने वाला है, कौन सी लोकेशन पे कौन सी वैकेंसी निकल कर आई है, सैलरी पैकेज के साथ कौन कौन से आपके यहाँ पर फैसिलिटीज, इंसेंटिव क्या क्या मिलने वाले हैं, शिफ्ट आपकी कौन सी रहने वाली है, आपका सिलेक्शन प्रोसेस कैसा रहेगा, और आपको ये भी बताऊंगी कि इंटरव्यू में क्या क्या क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, आपके स्किल्स क्या होने चाहिए। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, इंटरव्यू में क्या क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ये भी मैं आपको इस वीडियो के जरिए बताने वाली हूँ। तो आप ध्यान से सुनेगा, अगर आप ध्यान से सुनेंगे तभी आप इसे अप्लाई कर पाएंगे और तभी आपके चांसेस है यहाँ पे आपकी जॉब लगने के। सो Indigo एयरलाइंस एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है गाइज, आपको पता ही होगा यहाँ पे वैकेंसीज निकलती रहती है, बट आज जो वैकेंसीज है ना, जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, बहुत ही खास वैकेंसी है जिसके बारे में मैं आपको एक एक चीज़ डिटेल में बताने वाली हूँ। तो बने रहेगा मेरे साथ वीडियो की एंड तक। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, मेरे चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन हिट कीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर जरूर कीजिएगा। तो करते हैं वीडियो को start on my computer screen. तो फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं मेरे स्क्रीन पे यहाँ पे इंडिगो की यहाँ पे मैंने वेबसाइट ओपन की है। यहाँ पे काफी सारी वैकेंसीज आपको देखने को मिल रही होंगी, ग्राउंड स्टाफ की, एग्जीक्यूटिव सीनियर की, कस्टमर सर्विस की, कस्टमर सर्विस सिक्योरिटी की और भी काफी सारी वैकेंसीज हैं। एक ऑप्शन यहाँ पे ये है, अगर आप यहाँ पे सर्च जॉब पे जाते हैं, फंक्शन डालते हैं, लोकेशन डालते हैं अपने फिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग जॉब, जॉब टाइप, टाइप डालते हैं, तो आपको सर्च करेंगे वैकेंसीज निकल कर आएंगी काफ़ी सारी। ठीक है, तो कैबिन क्रू के बारे में तो सब जानते ही होंगे क्योंकि बहुत कॉमन सा है कैबिन क्रू में क्या काम करना है, रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहती है, ये आपको सबको पता होगा। आज जो मैं आपको वैकेंसीज के बारे में बताने वाली हूँ वो है ग्राउंड स्टाफ की, जो कि चेन्नई में निकल कर आई है। वैसे तो काफ़ी सारी यहाँ पे लोकेशंस है, बट चेन्नई में प्रॉपर जो निकल कर आई है वो यहाँ से है, चेन्नई लोकेशन से। ग्राउंड स्टाफ, तो ग्राउंड स्टाफ से आप क्या समझते हैं मैं वो आपको बताने वाली हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे डेट ऑफ इंटरव्यू है एटीन्थ मई 2023। अभी स्टार्ट जो यहाँ पे हुआ था इंटरव्यू का डेट वो एटीन मई का है और अभी तक चल रही है हायरिंग। वेन्यू क्या है, Park Plaza OMR Chennai. Park Plaza OMR Chennai में यहाँ पे निकल कर आई है वैकेंसी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं, यहाँ पे फ्रेशर्स को हायर कर रहे हैं, वो भी ग्रेजुएट ओनली। अगर आप ग्रेजुएट हैं और फ्रेशर हैं, किसी भी चीज़ का एक्सपीरियंस नहीं है, तो कंपनी आपको हायर कर रही है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं गाइस।
फ्रेशर्स को आप यहाँ पे हायरिंग चल रही है, ग्रेजुएट अगर आप हैं तो इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। नॉन एविएशन और aviation one plus experience UG diploma, flexibility of working in rotational shift. आप रोटेशनल शिफ्ट में फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए आपकी, कोई भी शिफ्ट लग सकती है आपकी, नाइट शिफ्ट होनी चाहिए, डे शिफ्ट हो, मॉर्निंग शिफ्ट हो, तो आप कंफर्टेबल होने चाहिए रोटेशनल शिफ्ट के साथ। Aspirant of good ground staff only, security, customer service, ramp, catering, cabin, appearance, cargo, no visible tattoo. आपकी बॉडी में कोई भी टैटू नहीं होना चाहिए, कोई विजिबल टैटू नहीं होना चाहिए। तो ये क्राइटेरिया है इनका। आप अगर फ्लेक्सिबल है अपनी शिफ्ट के साथ, कोई भी शिफ्ट आप कर सकते हैं और आपके कोई भी टैटू नहीं है, आप ग्रेजुएट हैं, फ्रेशर हैं, तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। मैंडेटरी चेकलिस्ट की बात करते हैं। यहाँ पे well groom for the interview. अगर आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो वेल ग्रूम होके आपको जाना है। प्रॉपर ड्रेस आपको बताया जाएगा कौन सी ड्रेस पहननी है, आपको प्रॉपरली यहाँ पे वेल ड्रेस होके जाना है। अपडेटेड हार्ड कॉपी रिज्यूमे, अपनी रिज्यूमे की हार्ड कॉपी लेके जानी है with correct mobile number, email ID, mention passport photo stable to the resume. Passport photo आपकी होनी चाहिए, साथ में रिज्यूम आपका होना चाहिए, mobile and email ID correct होनी चाहिए। Mention your application ID from Indigo career page on the top of the resume in bold. ठीक है, उसके बाद है फॉर एयरलाइन एक्सपीरियंस कैंडिडेट। अगर आप एक्सपीरियंस है तो अप्लाई करने जा रहे हैं तो आपका लास्ट थ्री मंथ्स का सैलरी स्लिप या अपॉइंटमेंट लेटर या अप्रेजल लेटर चाहिए होगा। मैं ये एक्सपीरियंस कैंडिडेट के बारे में बता रही हूँ। अगर आप एक्सपीरियंस है तो आपका लास्ट थ्री मंथ्स का सैलरी स्लिप और साथ में अपॉइंटमेंट अप्रेजल लेटर यहाँ पे आपको देना है। कोविड वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट आपके पास होगा सबके पास, तो वो आपको लेकर जाना है। If you are not able to produce of any details from point you will not allow at the venue. इन्होंने स्ट्रिक्टली बोला हुआ है अगर आप ये कोई भी चीज़ नहीं लेकर आते हैं, वेल ड्रेस होके नहीं आते हैं, कोविड वैक्सीनेशन नहीं लेके जाते हैं, सैलरी स्लिप नहीं लेके जाते हैं, तो आप अलाउ नहीं होंगे वेन्यू पे, आपकी एंट्री रेस्ट्रिक्ट हो सकती है। तो आप सारी चीज़ें यहाँ पे बहुत ध्यान से पढ़िएगा, इसको बहुत ध्यान से पढ़िएगा क्या क्या लेके जाना है। Please note that Indigo never charge as money for interview और हायरिंग। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपको कोई पैसे नहीं देने हैं, कोई कंसल्टेंसी चार्जेस नहीं है, कोई हिडन चार्जेस नहीं है। ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे आपको जाना है, फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी अप्लाई करना है, कोई इसमें आपको चार्जेस पे नहीं करने हैं किसी को भी। Officer executive AOC in the role of ramp out ramp. तो इसमें जो मैं आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी बताती हूँ क्या रहेगी। Confirm the ETA of the flight, आपको ईटीए फ्लाइट का कंफर्म करना है, ओसीसी और system. Take the bay number from apron and convey to the station. Ensure that you are at the bay D 20 minutes with all the equipment required. Note down the touchdown and clocks and convey IT on RT. Align the ramp properly. Make sure there are enough coaches available for deplaning the pax and take care the baggage should reach arrival before the pax.
Check the cleaning and take the boarding clearance from the cabin crew and announce it on RT. Check the cleaning आपको यहाँ पे चेकिंग करनी है, क्लियरेंस की चेकिंग करनी है, कैबिन क्रू की अनाउंसमेंट करनी है आपको। Make sure loading is done, आपको ये भी ध्यान रखना है लोडिंग डन हो चुकी है। लोडिंग इंस्ट्रक्शन रिपोर्ट आपको देनी है यहाँ पे टीम स्टाफ को। After departure make sure that all the equipments are sent back to the transport yard. Filling the ramp filling during the flight, ensure everyone is smooth and safe and flight is on time. So basically आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको यहाँ पर जो है ग्राउंड स्टाफ लेवल का काम करना है, जिसमें आपको रिपोर्ट भेजनी होगी, आपको कुछ यहाँ पे फाइल्स बनानी होगी, लोडिंग अनलोडिंग का आपको यहाँ पे देख रेख करना है, क्लीनिंग का देख रेख करना है, बोर्डिंग का चेक करना है आपको, और ये भी चेक करना है सब कुछ स्मूथ चल रहा है, सेफ फ्लाइट है, फ्लाइट टाइम पे चल रही है, लैंड टाइम टाइम पे हो रही है, ये चीज़ें आपको यहाँ पे देनी। जो भी मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको बताई है, आप सब कुछ पता चल गया होगा कि आपको एक्चुअल में काम करना क्या है। ठीक है, तो ये ग्राउंड स्टाफ में आता है। तो ग्राउंड स्टाफ में मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, जो कि ग्रेजुएट इसे अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिसर एग्जीक्यूटिव की यहाँ पे जॉब है, चेन्नई में निकल कर आई है। देखिए सैलरी पैकेज मैं आपको बता दूं, सैलरी पैकेज इसमें बहुत ही हैंडसम मिलने वाला है, क्योंकि सैलरी पैकेज स्टार्टिंग ही इसका थर्टी थाउजेंड से स्टार्ट होता है। अगर आप एक्सपीरियंस है तो उससे ऊपर भी जाएगा, और विद इन थ्री मंथ्स अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हैं आपका सैलरी इंक्रीज होता है। साथ ही में आपको बहुत सारी फैसिलिटी मिलनी है, क्योंकि आपको इंडिगो में काम करने का मौका मिल रहा है, और इंडिगो जैसी कंपनी बहुत सारी फैसिलिटी प्रोवाइड करती है, इंसेंटिव आपको देती है, ओटी का देती है, टाइम आपको ओवर टाइम का इंसेंटिव देती है। काफ़ी चीज़ें होती है जो आपको एचआर डिस्क्लोज करेगी। अभी तक जो मैंने आपको सारी चीज़ें क्लियर कर दी है, लोकेशन के साथ मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी बता दिया मैंने आपको, और आपका स्किल्स बता दिया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता दिया है, सिलेक्शन प्रोसेस बता देती हूँ मैं आपको। तीन आपके राउंड होंगे, एक एचआर राउंड होगा, बेसिक चीज़ें पूछी जाएंगी, और क्लाइंट राउंड होता है, और आपका एक ऑपरेशन राउंड होता है। क्लाइंट राउंड में आपसे पूछा जाएगा आप क्या समझ सक क्या समझते हैं ऑपरेशंस के बारे में, और आप क्यों जॉब करना चाहते हैं, और ये भी पूछेंगे आपसे अगर आपने पहले जॉब किया है, आपने क्या क्या फेस किया है, आपको आपका क्या एक्सपीरियंस रहा था पहले जॉब करके। तो ये सारी चीज़ें जो है बेसिक आपसे पूछी जाएंगी। तीन राउंड होंगे, तो आप प्लीज़ प्रिपेयर होके जाइएगा। प्रिपेयर होके जाएंगे, बहुत अच्छे चांसेस हैं आपके यहाँ पे जॉब लग जाए। कोई भी दिक्कत परेशानी आती है आपको, प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं बार बार यही बोलती हूँ, कमेंट में शेयर कीजिएगा, हम जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं, सैलरी पैकेज से लेकर सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। अब मैं बताने जा रही हूँ आपको इसको अप्लाई कैसे करना है, ध्यान से सुनिएगा। अप्लाई करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक शेयर किया है, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करके एक विंडो ओपन होगी, उसके बाद अप्लाई नाउ पे आपको क्लिक करना है, तो ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा। आपको नोटिफिकेशन आएगा आपके मोबाइल या ईमेल आईडी पे, जो भी आप देंगे। तो जैसे ही नोटिफिकेशन आता है आपको इंटरव्यू की कॉल आ सकती है। सो आप प्लीज़ आप अवेयर रहिएगा, मोबाइल ऑन करके रखिएगा, अपनी मेल्स चेक करते रहिएगा, आपको कॉल ईमेल आ सकता है और आपको बताया जाएगा एचआर में, एचआर जो जो भी कॉल करेगी आपको बताया जाएगा कैसे वेल ड्रेस होके आना है। ठीक है दोस्तों, सारी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी हैं आपको। कोई परेशानी प्रॉब्लम आए आपको कमेंट बॉक्स में हमें लिखिएगा, हम आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे जल्द से जल्द।
आज का वीडियो दोस्तों यहीं तक का था। I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए और जाते जाते मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते जाएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।